जय श्री कृष्णा दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। एक पत्ता खाए सैकड़ों रोग भगाए, घोड़े जैसी ताकत आएगी। The only cure for all disease plant. दोस्तों, मात्र एक पत्ते के सेवन से घोड़े जैसी ताकत, हॉर्स पावर। जी हाँ, आपने सुना होगा कि घोड़े को बिजली की गति के बराबर आंका गया है। आपको पता होगा जितने भी प्रकार की बिजली से चलने वाली मोटरें होती है उन पर एचपी लिखा होता है। Two H P, three H P, ten H P. यहाँ एचपी का मतलब होता है हॉर्स पावर, घोड़े जैसी ताकत, अर्थात सभी पावरफुल मोटर्स को घोड़े के साथ। और ये जो पौधा आप देख रहे हैं इसकी पावर को भी घोड़े से कंपेयर किया जाता है। ये पौधा हमें घोड़े जैसी ताकत प्रदान करता है। आपको सुनकर शायद हैरानी होगी, लेकिन ये बात सौ प्रतिशत सत्य है। दोस्तों, ये कौन सा पौधा है, इसको लगाने का तरीका भी बताएंगे और किस प्रकार ये पौधा हमें घोड़े जैसी ताकत देगा, वो सभी बातों के बारे में डिस्कस करेंगे। परंतु पहले इसकी पहचान के बारे में बात करते हैं। जिस प्रकार आप वीडियो में इस पौधे को देख सकते हैं, इसके पत्ते इस प्रकार से और इसके फल को यदि देखते हैं तो अंदर से ऑरेंज रंग का फल निकलता है। ये ठीक रसभरी के पौधे जैसा होता है। शायद आपने कभी रसभरी खाई होगी। देखने में ये साधारण सा पौधा लगता है, एक तरह से ये जंगली पौधा होता है, परंतु ये गुणों से भरपूर है। इसका पत्ता, फल, गांठें एवं इसकी जो जड़ें हैं ये सभी बहुत काम आती है, परंतु इसके सभी चीज़ों का अलग-अलग उपाय है, प्रयोग है। इनको अलग-अलग काम में ले सकते हैं। कहने का मतलब है जिनको जिस हिसाब से काम लेना है वो इसका अलग-अलग यूज कर सकता है। सभी चीज़ें क्लियर करेंगे, लेकिन सबसे पहले इसका नाम आपको बता देना चाहते हैं और लगाने का तरीका, एवं सबसे पहले हमने इसको पहचानने का तरीका बता दिया है। इसकी पहचान फलों से कर सकते हैं और बगैर पके हुए फल का कवर छीलने से ये हरे रंग का फल निकलता है। तो प्रिय मित्रों, इस पौधे का नाम है, शायद आपने सुना होगा, इसका नाम है अश्वगंधा। अश्व यानी घोड़ा, गंधा यानी गंध, घोड़े के समान गंध वाला ये पौधा। शायद आपको पता भी होगा कि अश्वगंधा के कैप्सूल भी आते हैं, अश्वगंधा का सिरप भी मिलता है, परंतु ये प्राकृतिक अश्वगंधा है। चाहे तो आप इसको अपने घर में लगाकर इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, अब जानते हैं इसको अश्वगंधा क्यों कहा जाता है। दोस्तों, आज हज़ारों लोग इसका भरपूर फ़ायदा उठा रहे हैं अपने घर में लगाकर। ये हमारे शरीर से बीमारियों को भी दूर भगाता है और साथ ही हमें शक्तिशाली बनाता है। तो दोस्तों, बात करते हैं मुद्दे की कि इसे अश्वगंधा क्यों कहा गया है। इसका एक पत्ता आप तोड़कर थोड़ा मसलते हैं, फिर इसको यदि सूंघते हैं तो आपको घोड़े जैसी स्मेल यानी गंध आती है। इसलिए इसे अश्व यानी घोड़ा और गंधा मतलब स्मेल या गंध, इसलिए इसे अश्वगंधा कहा जाता है, अर्थात घोड़े की स्मेल या गंध वाला। तो दोस्तों, आपको अश्वगंधा की पहचान पता चल गई होगी। अब बात करते हैं कि इसको लगाना कैसे है। दोस्तों, ये प्रकृति का वरदान हमें मिला है और प्रकृति ने हमें एक बहुत बढ़िया बूस्टर दिया है, प्राकृतिक बूस्टर। लेकिन हम सब प्रकृति से अलग हो गए हैं और टैबलेट्स कैप्सूल पर आ गए हैं या टॉनिक सिरप का प्रयोग करने लगे हैं और जंक फूड पर आ गए हैं। इसलिए दोस्तों, यदि आपको प्राकृतिक रूप से सदैव स्वस्थ और तंदुरुस्त रहना है तो अपने घर पर आज ही लगा लें। आगे हम इसका इस्तेमाल करने के बारे में बताएंगे। उससे पहले इसे लगाना कैसे है, लगाने का तरीका समझ लेते हैं। और हाँ दोस्तों, उससे पहले यदि आप अपने जीवन में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब अवश्य कर ले। वैसे दोस्तों, आपको हमने पहचान बता दी है, आपके इलाके में कहीं भी मिल सकता है, रास्ते में रोड पर कहीं भी, तो आप ले आना। नहीं मिलता है तो बाज़ार में आपको ये पौधा मिल जाएगा और इसके बीज भी मिल जाते हैं। अब बात करते हैं इसको लगाने के तरीके के बारे में। आपको इसकी ज़्यादा देखभाल भी नहीं करनी होगी। अगर चाहो तो आप इसे साधारण मिट्टी में भी इसे लगा सकते हैं। ये हमारे देश भारत के किसी भी कोने में हो सकता है। ये पौधा सिर्फ ऐसे स्थान पर नहीं होता जहां बर्फ़ ज़्यादा पड़ती है, ठंडा इलाका होता है। बाकी भारत में सभी जगह में ये आसानी से लगाया जा सकता है।
और इसकी खास बात यह है कि ये कोई मौसम सीजन का मोहताज नहीं होता, ये सालों साल चलने वाला पौधा है। कई साल एक ही जगह पर बढ़ता पनपता रहता है। अब आपको क्या करना है, आपके इलाके में जो भी जैसी भी मिट्टी है ले लेना है और इसमें थोड़ा न्यूट्रिशन देंगे ताकि इसके पत्ते अच्छे हो। और ख़ास तौर पर ध्यान रखिए, जो भी पौधा आप दवा के तौर पर इस्तेमाल करने के लिए लगाते हैं, इसमें आप कोई भी किसी भी प्रकार के केमिकल्स का इस्तेमाल भूल से भी ना करें। अब आपको इस मिट्टी में आपको लगभग चार मुट्ठी लिव कंपोज ले लेना है और तीन मुट्ठी कैल्शियम पाउडर लेना है, यानी चार मुट्ठी लिव कंपोज और लगभग तीन मुट्ठी कैल्शियम पाउडर, जो कि इसकी स्ट्रेंथ को बरकरार रखेगा, यानी पौधा खड़ा रहेगा, स्ट्रॉन्ग खड़ा रहेगा। और ये जो चीज़ें हेल्दी है, और अगर इसमें पौधा हेल्दी रहेगा तो हमें भी ये हेल्दी बनाएगा। अब बहुत सारे लोग ऐसा बोलते हैं, हम गोबर खाद वगैरह इस्तेमाल कर सकते हैं, चाहे तो आप कर सकते हैं, इसमें कोई हर्ज नहीं है, आप कर सकते हैं, परंतु जो न्यूट्रिशन वैल्यू जो है वो आपके दूसरे खादों में नहीं मिलती, जो हमारे इस लिव कंपोज में मिलती है। लिव कंपोज मतलब आपके आसपास जो वनस्पति हरे हरे पत्ते हैं उनसे आप बना सकते हैं। इसकी विधि आगे हम किसी वीडियो के माध्यम से बताएंगे, यदि आप चाहे तो। इस प्रकार से आप इनकी अच्छे से मिलाकर मिट्टी तैयार कर लेंगे। अब गमले में लगाने से पूर्व आपको क्या करना है, गमले में एक होल ज़रूरी है और होल के ऊपर एक ईंट का छोटा टुकड़ा आप इस तरह से रख सकते हैं। इस होल को ढक देना, यानी होल पर रख देना है और फिर मिट्टी गमले में डाल देनी है, यानी गमले को चार इंच खाली रखना है, बाकी पूरा मिट्टी से भर देना है और आपको पौधा इसमें लगा देना है। आगे बात करेंगे इसके पत्तों के इस्तेमाल के बारे में, कौन से लोग इसका इस्तेमाल कर सकते हैं और कौन से लोग इसका इस्तेमाल नहीं कर सकते, ये सारी जानकारी आपको विस्तार पूर्वक बताने वाले हैं, ताकि आप इसका सही से इस्तेमाल करके सदैव हष्ट-पुष्ट और यंग बने रहे। दोस्तों आपको बता दें कि आपको इस गमले में आधा लीटर लगभग पानी डालना है, ज़्यादा पानी नहीं डालना है। यदि आपने ज़्यादा पानी डाला तो शायद पौधा मर भी सकता है। इस पौधे को ज़्यादा देखभाल की आवश्यकता नहीं पड़ती।
अब बात करते हैं इसके इस्तेमाल की, क्योंकि घोड़े जैसी ताकत अगर इस पौधे में है तो इस्तेमाल करने का भी हमें पता होना चाहिए। सबसे पहले दोस्तों, आप इस पौधे के जो हरे हरे पत्ते देख रहे हैं, इसके चार पत्तों का सेवन आपको सुबह खाली पेट करना है। और यदि आपने इसके पत्तों का सेवन रोज़ाना लगभग एक मास यानी एक महीने तक सेवन करेंगे तो आपको पता चलेगा कि आप बहुत अधिक ऊर्जावान, एनर्जी से भरपूर हो गए हैं। परंतु दोस्तों, बहुत से लोग ऐसा कहते हैं कि हमारी माताओं और बहनों को इसका सेवन नहीं करना चाहिए, लेकिन कोई दिक्कत नहीं, इसका सेवन सभी कर सकते हैं। लेकिन जिनको हाई बीपी यानी हाई ब्लड प्रेशर की शिकायत है, वो इसका इस्तेमाल कम करें। चार पत्तों की जगह पर दो पत्ते या फिर एक ही पत्ते का सेवन करें या फिर किसी चिकित्सक से सलाह ले। दूसरा, जो माताएं एवं बहनें प्रेग्नेंट है उनको इसका सेवन नहीं करना चाहिए। बाकी सभी लोग इसके पत्तों का सेवन कर सकते हैं और एक ही हफ्ते में आपको इसका रिजल्ट मिल जाएगा। आप एनर्जेटिक रहेंगे, आप में एक विशेष प्रकार की ऊर्जा का संचार होगा। दोस्तों, ये पौधा आपको ताकत तो देता ही है, लेकिन यदि हम बीमारियों की बात करें तो यदि थायराइड है तो उसको ये कंट्रोल करेगा। अगर शुगर है तो यदि आपने कम से कम छः महीने लगातार इसका इस्तेमाल किया तो आपका शुगर प्राकृतिक तरीके से कंट्रोल हो जाएगा, वो भी बिना किसी दवाई के। परंतु यदि आपकी दवाई चल रही है तो दवाई भी थोड़ी-थोड़ी लेते रहें और इसका इस्तेमाल भी करते रहें। धीरे-धीरे दवाई को कम करते रहे, इसका सेवन बढ़ाते रहे तो आपका शुगर लेवल कंट्रोल हो जाएगा। तो ये बहुत सारी बीमारियां जैसे थायराइड है, अस्थमा है, सभी बीमारियों में अच्छे से काम करता है। दोस्तों, अश्वगंधा अपने आप में एक नेचुरल बूस्टर है जो आपकी एनर्जी को बूस्ट करता है, आपको फ्रेश एवं तरोताज़ा रखने के साथ सदा यंग बनाए रखता है। दोस्तों, अभी तक हमने अश्वगंधा के पत्तों का यूज करने के बारे में जाना, लेकिन अब बात करते हैं इसके बीजों का इस्तेमाल कैसे करना है। इसके बीजों का हम भस्म बनाते हैं जो खांसी और बहुत सारी बीमारियों में काम आता है। अब बात करते हैं इसके जड़ की। जड़ में बहुत प्रकार के गुण पाए जाते हैं। जो लोग पतले हैं यानी बॉडी में मांस नहीं है, चर्बी नहीं है, हड्डियां दिखाई देती है, और वो यदि चाहते हैं कि हमारा शरीर थोड़ा अच्छा लगने लगे, अच्छा बने, हष्ट पुष्ट बने, तो उन लोगों के लिए इसकी जड़ का इस्तेमाल बेस्ट होगा। ऐसे लोग इसकी जड़ को रात को पानी में भिगो कर रख दे और सवेरे उठकर भूखे पेट पानी पी सकते हैं। और वो छात्र, वो स्टूडेंट जिनकी याददाश्त कमज़ोर है, जो पढ़ते हैं याद नहीं रहता, दिमाग नहीं चलता, याददाश्त कमज़ोर है, जो उदास सुस्त रहते हैं, थके थके रहते हैं, अपने आप को कमज़ोर महसूस करते हैं, ऐसे बच्चे छात्र इसकी जड़ का पाउडर यानी इसकी जड़ को निकाल कर साफ पानी से धोकर जड़ को सुखा लेना, फिर इस जड़ को पीस कर पाउडर तैयार कर लेना है और इस पाउडर को रात को एक चम्मच पानी में भिगो कर रख देना है। सुबह इस पाउडर को शहद में मिलाकर सेवन करना है। आप पूरे दिन तरोताज़ा और फुर्ती महसूस करोगे। दोस्तों, आप जितने भी सप्लीमेंट पदार्थ खाते हैं, दवाइयाँ लेते हैं, उनकी आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपको इस प्राकृतिक पौधे में सब मिलेगा जिसकी आपको ज़रूरत है। प्रिय मित्रों, इतना पावरफुल, इतना ज़्यादा फायदेमंद और एनर्जेटिक पौधा जंगल में इधर उधर भटक रहा है और हम इंसानों को इसके बारे में पता भी नहीं। एक पक्षी होते हुए भी चिड़िया इसके बारे में बखूबी से जानती है, वो इसका सेवन करती है, जो कभी बीमार नहीं पड़ती। इसके अलावा सभी जानवर, पशु, पक्षी सभी वनस्पति में मौजूद आयुर्वेदिक जड़ियों को खाते हैं, जो हमेशा स्वस्थ एवं तंदुरुस्त रहते हैं और कभी बीमार भी नहीं पड़ते। तो दोस्तों, आज ही आपको इसे लगाना है और आप और आपके परिवार को एनर्जी से भरपूर रखना है। इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।